कल आप nifty Banknifty को इंट्राडे में किस तरीके से ट्रेड करोगे, ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है, सब कुछ हम डिटेल में जानने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा तभी आपको सारी चीजें डिटेल में समझ में आएगी। एंड पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, जिन लोगों ने हमारा Free Telegram Channel नहीं ज्वाइन किया, सर्च करो TRADING HEIST, तो लिंक आपको बायो में मिल जाएगी। लाइव मार्केट के दौरान कोई भी ट्रेड होता है यहाँ पर मैं शेयर करता रहता हूँ। एंड जो आप अक्सर जो गलत ट्रेड लेते हो, अक्सर वो गलत ट्रेड ना लो, इसलिए इसके लिए मैं बहुत सारे वीडियो बनाकर यहाँ पर पोस्ट करता रहता हूँ लाइव मार्केट के दौरान। तो जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन किया सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। एंड दोस्तों आप ट्रेडिंग किस तरीके से सीख सकते हो वीडियो के एंड में डिटेल में बात करेंगे। चलिए वीडियो को अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Banknifty के बारे में। एंड जैसा कि मैंने कल वीकली एनालिसिस करके आप लोगों के साथ क्लियर कट मैंने क्या बताया था, अगर कल का वीडियो आप लोगों ने देखा होगा तो मैंने एक चीज़ बताई थी, मार्केट यहाँ पर कुछ दिन होल्ड करना चाहिए, एटलीस्ट एक से दो दिन यहाँ पर होल्ड करने के बाद अगर ये ब्रेकआउट लेगा तब मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम आएगा। अगर ये फोर्टी फोर्टी टू थाउजेंड का लेवल ये जब निकालेगा इस लेवल को, तब मार्केट में एक बड़ा मोमेंटम आएगा। फोर्टी टू थाउजेंड ये जो सेकंड टारगेट इसका मैंने आपको ये भी बता रखा है, सेकंड टारगेट क्या होगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास का सेकंड टारगेट होगा, ठीक है। ये थोड़ा सा पोजिशनल है जो कि मैंने आपको बता रखा था, ये सेकंड टारगेट, फर्स्ट टारगेट 42,000 के आसपास का ये रहेगा, ठीक है। एंड यहाँ पर मैंने क्या बताया, एक दो दिन मार्केट यदि होल्ड कर जाता है तब ये अपसाइड ब्रेकआउट देगा, अदरवाइज मार्केट ये अपसाइड ब्रेकआउट नहीं देगा, नीचे की तरफ गिर जाएगा, ठीक है। और जैसा कि आप देख सकते हो मार्केट में क्या हुआ है, मार्केट आज पूरे दिन रेंज के बीच में ट्रेड किया, यानी कि साइडवेज रहा, मार्केट कहीं नहीं गया। जहां पर कल की क्लोजिंग थी उसके आसपास ही मार्केट आकर उसी, उसी रेंज के बीच में मार्केट जो है ट्रेड किया। तो कहीं ना कहीं मार्केट में जो है सेलर्स आज एक्टिव होने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया है, लेकिन वो सेलर्स एक्टिव नहीं हो पाए और मार्केट जो है कंटिन्यूसली होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। अगर कल का दिन भी होल्ड कर जाता है या कल के दिन में जब इस लेवल को ब्रेक करेगा तब मार्केट कहीं ना कहीं या तो कल के दिन या फिर परसों के दिन एक दो दिन में ये मोमेंटम यहाँ से आने वाला है। मार्केट यदि जब तक जो है इकतालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है एंड इसके वो सस्टेन कर जाता है इस लेवल को, तो फिर ये मोमेंटम ऊपर की तरफ होगा। अगर नहीं सस्टेन करना होता तो आज ही के दिन में मार्केट गिर जाया था, गिर जाना चाहिए था। अगर आज का, आज का दिन एटलीस्ट होल्ड किया, कल का दिन अगर मार्केट नहीं करता है तो फिर मार्केट कहीं ना कहीं अपसाइड ब्रेकआउट देने के लिए तैयार रहेगा, ठीक है। चलिए कल के दिन में इंट्राडे में 50 मिनट टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देख लेते हैं कि आपका क्या प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए इस लेवल के आसपास, इस हाई लेवल के आसपास। देख सकते हो मार्केट आज बिल्कुल रेंज के बीच में ट्रेड किया और जितने लोग यहाँ पर आज के दिन में कॉल या पोट पुट कुछ भी बाय कर रहे होंगे सब में उनका लॉस हो रहा होगा, क्योंकि मार्केट चौपी मार्केट था। और ये मैं चीज़ आपको पहले ही बता चुका था, लाइव मार्केट के दौरान मैंने बहुत सारे वीडियो बनाकर भी शेयर किए कि मार्केट में आज कुछ भी नहीं मिलने वाला है पैसा, कल के दिन में आपने जो भी कमाया आज सारा ही लॉस करके चले जाओगे। और ज़्यादातर लोगों ने आज के दिन में लॉस ही किया होगा, चाहे कॉल बाय किया पुट बाय किया, ठीक है। चलिए कल के लिए आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, मार्केट देख सकते हो इस रेंज के बीच में ट्रेड किया है। तो कल अगर मार्केट पहली कैंडल इस टाइप की बहुत बड़ी रेड बना देता है, ठीक है, ये जो बहुत बड़ी रेड कैंडल दिख रहे हो इसी टाइप की रेड कैंडल यहाँ कहीं बना लेता है तो मार्केट फिर ये नीचे की तरफ आ जाएगा, ठीक है, मार्केट में फिर ये फॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। अदरवाइज मार्केट अगर पहली कैंडल एटलीस्ट 10 से 15 मिनट अगर इस रेंज के बीच में होल्ड कर जाता है देन उसके बाद ये अगर ब्रेकआउट लेगा लगभग इकतालीस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस का एरिया है, ये लेवल जब निकालेगा तो इसके ऊपर हम कॉल बाय करेंगे। चलिए लेवल्स में आपको लेवल्स आपको सारे ड्रॉ करके दे देता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो आपका सिंपल प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, सिंपल है, आपको इस रेंज के बीच में मार्केट यहाँ कहीं ओपन होना चाहिए, क्लोजिंग प्राइस से दो सौ तीन सौ पॉइंट ऊपर नीचे यहाँ का इस रेंज के बीच में कहीं पर भी ओपन हो रहा है। फिर उसके बाद जो है इसको इकतालीस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस का लेवल जब यहाँ से ये ब्रेकआउट करेगा तो यहाँ पर हम कॉल बाय करेंगे। फिर पहला टारगेट लगभग आपका इकतालीस हज़ार सात सौ के आसपास रहने वाला है, यानी कि जो कि डे के हाई के आसपास था, ठीक है। अगर ये लेवल भी होल्ड करके क्रॉस कर जाता है, इकतालीस हज़ार आठ सौ का लेवल जब क्रॉस करेगा देन फिर मेजर टारगेट आपका क्या होगा, हर एक हंड्रेड पॉइंट आपका टारगेट होगा 800, 900 एंड उसके बाद मेजर मैक्सिमम टारगेट आपका हो सकता है 42,000 के आसपास का, ठीक है। ये हो सकता है टारगेट कल के दिन में अचीव हो या फिर एक दो दिन में अचीव हो, आराम से अचीव हो जाएगा अगर मार्केट ये लेवल होल्ड करता है। सेल साइड बात करूं, मार्केट अगर गिरेगा स्पीड में गिरेगा, ठीक है, इसी टाइप की बड़ी रेड कैंडल बनाकर वो तुरंत ही मार्केट नीचे की तरफ निकल जाएगा, ठीक है। हो सकता है मार्केट यहाँ कहीं गैप अप हो जाए, वो पहली कैंडल इस टाइप की रेट बनाकर कल आज की जो क्लोजिंग प्राइस है इसके नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करे एंड यदि इकतालीस हज़ार तीन सौ का लेवल होल्ड नहीं करता तो इसके नीचे कहीं ना कहीं मार्केट नेगेटिव हो जाएगा और फिर हम सेल करेंगे, ठीक है। डे का लो क्रॉस करने के बाद आप सेल कर सकते हो, यानी कि इकतालीस हज़ार दो सौ साठ के नीचे, ठीक है। इकतालीस हज़ार दो सौ साठ का जो डे लो लगाया मार्केट ने, ये लो क्रॉस करते हैं हम सेल करेंगे। पहला टारगेट इकतालीस हज़ार एक सौ, ये लेवल यदि क्रॉस करता है तो इकतालीस हज़ार का आपका सेकंड टारगेट रहेगा जो कि राउंड लेवल नंबर है। एंड ये लेवल यदि होल्ड नहीं करता तो फिर इकतालीस हज़ार चालीस हज़ार नौ सौ ये सेकंड टारगेट आपके लिए नीचे में हो सकते हैं, ठीक है। बाकी सारे लेवल्स मैं टेलीग्राम चैनल के अंदर अपडेट कर दूंगा, बाकी आप यहाँ पर सारे लेवल्स को देख सकते हो, ठीक है। चलिए अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, सबसे पहले हम बात करें, अब बात करेंगे nifty के बारे में। nifty का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेते हैं, वहां पर देख लेते हैं डेली टाइम फ्रेम पर मार्केट क्या कर रहा है, ठीक है। एंड जिस तरीके से मैंने यहाँ पर भी बताया कि डेली टाइम फ्रेम पर मार्केट आज जो है nifty को अगर देखोगे तो थोड़ा सा ये नेगेटिव था, मॉर्निंग में काफ़ी अच्छा टारगेट मिला। हमारा जो पहला टारगेट था nifty के अंदर, nifty में जो ट्रेड एक्टिवेट हुआ उसके बाद पहला टारगेट इसमें मिल गया, फिर उसके बाद मार्केट साइडवेज हो गया, ठीक है। और डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो एक इनसाइड कैंडल यहाँ पर बनाए, तो कहीं ना कहीं मार्केट हाई लेवल होल्ड करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो जब मार्केट जो कल का जो हाई है, जो कल का हाई बना है, ये जब मार्केट यहाँ से निकालेगा तो एक बड़ा मोमेंटम होगा। हो सकता है ये कल के दिन में निकाल ले या फिर कल का दिन एटलीस्ट और भी यहाँ पर होल्ड कर सकता है। इस टाइप की कल भी छोटी कैंडल बनाकर फिर जो है ये ब्रेकआउट देगा तब मोमेंटम होगा, या फिर कल ही मार्केट गैप अप होकर एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट दे सकता है। अगर मार्केट को गिरना था तो एटलीस्ट वो आज के दिन में ही गिर जाना चाहिए था, फिर भी कल के लिए हमारे पास एक चांस रहेगा क्योंकि अभी बायर्स दो दिन पहले एक्टिव थे तो कहीं ना कहीं सेलर्स अब एक्टिव हो सकते हैं। तो कल का दिन यदि मार्केट नहीं होल्ड करता है तो कल के दिन में गिरावट आ सकती है, अदरवाइज फिर मार्केट जो अपसाइड ब्रेकआउट देने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो फिर हमको बाय साइड मार्केट में ट्रेड करने के लिए रेडी रहना, ठीक है।
चलिए 15 मिनट पर सेम चीज को देख लेते हैं, किस तरीके से आप इंट्राडे में कल के लिए प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा वो हम देख लेते हैं, ठीक है। बिल्कुल आज मार्केट देखोगे तो चौपी मार्केट रहा है, मार्केट में आपको पैसा नहीं मिला, सिर्फ हमारा एक ट्रेड था यहाँ पर कहीं एक्टिवेट हुआ था, पहली कैंडल के अंदर पुट में एंट्री हुई थी और ये टारगेट यहाँ था, वो टारगेट भी मिल गया था। उसके बाद मार्केट देख सकते हो उन्हीं दो लेवल्स के बीच में ट्रेड करता रहा, दिन भर कहीं से कहीं तक कोई भी ट्रेड आपको नहीं मिला, ठीक है। चलिए अभी आपके लिए कल किस तरीके से कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट होगा ये देख लीजिए। सारे लेवल्स आप लोगों के लिए मैंने बना के ऑलरेडी रखे हुए हैं। तो सेल साइड मार्केट में अच्छा पैसा बन सकता है। अगर मार्केट को गिरना है तो कल एक लास्ट चांस होगा सेलर्स के लिए मार्केट को नीचे लाने के लिए, ठीक है, क्योंकि एक अच्छे लेवल के आसपास मार्केट दिख रहा है। अगर यदि होल्ड कर जाता है तो फिर वो अपसाइड ब्रेकआउट अगर नहीं होल्ड करेगा तो वो तुरंत ही मार्केट गिर जाएगा, जिस तरीके से पहली कैंडल बनाई थी, ठीक है। तो आज क्या, कल के दिन में क्या होगा, मार्केट देखो इस रेंज के बीच में लगभग सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार आठ सौ के नीचे यहाँ कहीं ओपन होता है, इस रेंज के बीच में यहाँ कहीं ओपन होकर जैसे इस स्विंग को मार्केट निकालेगा तो हम सेल करेंगे। लेवल क्या है, सत्रह हज़ार सात सौ अड़तीस का लेवल, ठीक है, 738 या फिर ये 740 का लेवल। ये लेवल जब मार्केट इस स्विंग को जैसे नीचे, नीचे की तरफ क्रॉस करेगा तो इस क्रॉस पर हम पुट बाय कर सकते हैं। पहला टारगेट लगभग 17,700 के आसपास का ये पहला टारगेट जो कि डे का लो, अगर ये लेवल निकाल देता है इसके नीचे मार्केट में और भी बड़ी गिरावट होगी। फिर नेक्स्ट टारगेट लगभग 17,650 का आपका नेक्स्ट टारगेट रहने वाला है सेल साइड, ठीक है। बाकी गैप अप या गैप डाउन हो जाएगा तो लेवल एज it is रहेंगे एंड सारे इसी तरीके से मार्केट में काम करेंगे, बस आपको तरीका आना चाहिए। बाकी लाइव मार्केट के दौरान कोई भी ट्रेड वगैरह होता है तो वो मैं वैसे भी आपको वहाँ पर शेयर करता रहता हूँ टेलीग्राम चैनल के अंदर, ठीक है। एंड अपसाइड बात करूँ तो मार्केट देख सकते हो कहीं ना कहीं जो है 17,800 का जो एरिया है लगभग 17,780 से लगाकर 800 का एरिया, ठीक है। ये देख सकते हो यहाँ पर कंसोलिडेट किया, नीचे की तरफ ब्रेकडाउन किया, फिर से यहाँ पर मार्केट ने इसको हिट किया है एंड दोबारा इसी के आसपास क्लोज किया है यहाँ पर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मार्केट ये रेजिस्टेंस फेस करा है, तो लगभग मार्केट जो है 17,780 से 80 यानी कि 17,790 से लगाकर लगभग 17,800 का एरिया, ये लेवल यदि मार्केट क्रॉस कर जाता है तो यहाँ पर फिर एक मोमेंटम आ सकता है, फिर यहाँ पर जो है आपको कॉल में पैसा बनेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हम ट्राई करेंगे मार्केट अगर इस स्विंग को निकालता है तो इसके ऊपर हम कॉल के लिए प्लान करेंगे, लेकिन कुछ क्वांटिटी बाय साइड थोड़ी सी कम रखेंगे, ठीक है। पहला टारगेट रहेगा डे का हाई यानी कि 17,825 के आसपास का, यानी कि कल की क्लोजिंग प्राइस या फिर आज का जो डे हाई है यहाँ का ही हमारा पहला टारगेट होने वाला है। ये लेवल यदि क्रॉस कर जाता है देन सेकंड टारगेट जो है प्रीवियस डे का है यानी कि 17,870 के आसपास का हमारा सेकंड टारगेट हो सकता है ये वाला, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वांटिटी आपको थोड़ी सी कम रखनी है, ठीक है। सेल साइड अगर मार्केट को गिरना है तो पहली कैंडल रेड बनाकर स्पीड में जाएगा तो आपको सेल साइड अच्छा पैसा बन सकता है, क्योंकि कल सेलर्स के पास एक अच्छा ऑप्शन होगा मार्केट को नीचे लाने के लिए, क्योंकि जिस तरीके से मार्केट ने आज प्राइस एक्शन बनाया है लो लेवल के आसपास काफी लंबा कंसोलिडेशन, यहाँ से देख सकते हो यहाँ से गिरावट हुई, फिर अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो वो स्पीड में जाना चाहिए, इतना टाइम पास नहीं करना चाहिए, लेकिन वो देख सकते हो नीचे आया उसके बाद कंसोलिडेट किया दिन भर, ठीक है। तो कल अगर ये ब्रेकडाउन होगा तो एक बड़ा फॉल आ सकता है, अदरवाइज मार्केट स्लो एंड स्टेडी ऊपर जाने की ये कोशिश करेगा। I hope कि क्लियर हुआ किस तरीके से ट्रेड करना है।
सेल साइड आपको थोड़ा सा क्वांटिटी अच्छी रख सकते हो, लेकिन बाय साइड थोड़ी सी क्वांटिटी को कम रखिएगा, क्वांटिटी कंट्रोल में रखिएगा, ठीक है। बाकी लेवल सारे मैं आपको बता चुका हूँ, बाकी टेलीग्राम चैनल के अंदर सारे लेवल्स और भी अपडेट कर दूंगा मॉर्निंग के अंदर। चलिए स्टॉक को देख लेते हैं, कौन सा स्टॉक है जिनको आप ट्रेड कर सकते हो कल के दिन में। पहला स्टॉक है टीवीएस, जो कि मैंने आपको कल भी दिया था, ठीक है, कल भी दिया था और देख सकते हो काफ़ी अच्छा पैसा आप लोगों का आज के दिन में इस ट्रेड के अंदर, इस स्टॉक के अंदर बना था। कल हमने बताया था कि डे का हाई निकालेगा, हम बाय करेंगे और देख सकते हो बड़ा मोमेंटम। और फिर से हम, हम प्लान करेंगे इसी स्टॉक को कंटिन्यूएशन में ट्रेड करेंगे, क्योंकि एक ब्रेकआउट के आसपास आ, आ चुका है मार्केट, यहाँ पर क्लोज किया। तो कल अगर फिर से मार्केट Sideways ओपन होकर डे का हाई क्रॉस करा है तो यहाँ पर हम बाय करेंगे, एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है यहाँ से, ठीक है। टारगेट रहेगा पहले ये जो प्रीवियस ये जो स्विंग हाई यहाँ पर बना हुआ है, ये टारगेट आपका होना चाहिए लगभग 1080 के आसपास या फिर पैंसठ के आस, पिचहत्तर के आसपास का टारगेट होगा, ठीक है। तो इस स्टॉक को हम बाय के लिए कंटिन्यूशन में रखेंगे। सेल के लिए मैं बात करूँ तो एक स्टॉक मुझे अच्छा दिख रहा है टाटा स्टील, ठीक है, अच्छे लेवल के आसपास क्लोज किया मार्केट, लो लेवल के आसपास। अगर मार्केट को गिरना तो एक परफेक्ट टाइम होगा इस स्टॉक को गिरने के लिए, तो यहाँ का Sideways ओपन होगा, इस टाइप की एक बहुत बड़ी रेड कैंडल कल के दिन में ये बना सकता है। तो इस स्टॉक को हम सेल के लिए रखेंगे अपने वॉच लिस्ट में, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक एक मुझे दिख रहा है मेक और ब्रेक लेवल, काफी दिनों बाद दिख रहा हूँ एक मेक और ब्रेक लेवल के लिए हमको एक स्टॉक दिख रहा है। तो कल क्या हो सकता है, लगभग 80 का लेवल मान के चलो, 80 के लेवल को हिट करके या तो मार्केट में बड़ी गिरावट आ सकती है या फिर 80 का ब्रेकआउट होगा तो एक बड़ा अपसाइड मोमेंटम भी मिल सकता है। तो दोनों ही तरफ आपको रेडी रहना है इस स्टॉक को इस स्टॉक को बाय और सेल करने के लिए। एंड दोस्तों जो लोग इंट्राडे ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, स्पेशली इंट्राडे ट्रेडिंग सीखकर कंसिस्टेंसी के साथ रेगुलर पैसा कमाना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए मैंने Intraday Advance Course बना रखा है। ये देख सकते हो Intraday Advance Course, कोई भी इंडिकेटर नहीं, मैंने साफ मेंशन कर रखा है कि हम कोई भी इंडिकेटर ना तो यूज़ करते ना ही मैं आपको सिखाऊंगा। तो आप बिना इंडिकेटर वाली ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं और कंसिस्टेंसी के साथ मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए कोर्स है जहां पर बहुत सारी स्ट्रेटेजी जो भी एक इंट्राडे ट्रेडर को चाहिए होता है वो सब कुछ आपको डिटेल में सीखने को मिलेगा इस कोर्स के अंदर, इस कोर्स के अंदर, ठीक है। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, WhatsApp Number इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.